Now, we'll learn how to factorize using identities. पिछला वाला जम्नों factorize किये थे, वो काफी easy था जिसको middle term factorize बोल रहे थे. ये factorize ब्राइब करने के पहले, एक बार सारा formula हम ऐसे लिखेंगे. And I would prefer if you would like, you would write 2 while solving the exercise. First identity, A plus B whole square. Next identity, A minus B whole square. A square plus B square minus 2AB. Identity को series wise ही रखना. Identity 3 था A square minus B square. तो ये उता था A minus B, A plus B. Fourth identity था A plus B plus C whole square. तो एक बार तीनों term का square, फिर एक बार 2AB, 2BC and 2CA. Fifth identity था X plus A and X plus B. तो पहला term का square करते थे. पीछे वाला दोनों term को हम लोग add करते थे. फिर X के साथ multiply. And last में AB. दोनों को multiply करते थे. ये पांच identity है. तो आज जो हम लोग factorize करेंगे, उसमें ये पहला first four identities हम लोग को काम आएगा. जो हम लोग middle term किये थे, वो हम लोग actually इसको use करके किये थे. You don't have to use that now. So, I'll start with my questions. सबसे पहला question. Suppose I'm doing question number two. 4 X square plus 9 Y square minus 12 X Y. Factorize करना मतलब bracket वाला formula आना है. तो हमको, इसको हम क्या लिख सकते हैं? 4 X square को 2 X bracket के भार square. तो ये हो गया 2 का square 4 X का square. इसी तरह से 9 Y square को लिख सकते हैं. 3 Y का whole square. फिर हम लोगों को क्या पता है? कि 2 A B का form होता है. जैसे ये रप plus 2 A B या minus 2 A B. तो हम इसको क्या लिखेंगे? minus 2 dot dot का मतलब into. A क्या है मेरे लिए? पहला term 2 X है. तो 2 X. फिर dot. B मेरे लिए क्या है? 3 Y. तो 3 Y. तो ये कौन सा identity का form हुआ? अगर हम इसको pencil से लिखेंगे. just for the sake of understanding. तो ये कैसा दिख रहा है? A square है. plus B square है. और minus 2 A B है. तो इसके लिए क्या होता था? A minus B का whole square. तो हम लोग इसके बदले क्या लिख सकते हैं? 2 X minus 3 Y का whole square. whole square मतलब वही term दो बार है. तो equals to 2 X minus 3 Y. 2 X minus 3 Y. आ गया bracket वाला form तो हो गया factorize. इसी तरह से एक extra question देते हैं. ये extra है. 16 M square minus 40 M N plus 25 N square. सबसे पहले तुमको ये सोचना है कि पहला number को किसी के square के form में लिख सकते हैं या नहीं. तो 16 होता है 4 का square. तुम लोग 8 M मत लिख देना. उसी तरह से ये होगा 5 N का square. फिर तो पता है 2 A भी लिखना है तो 2 dot. तुम अपने आप ये लिख दो. वो खुद से match हो जाएगा. देखो 2 X 4, 8. 8 X 5, 40 M N. यहाँ पर भी देखो 2 X 2, 4. 4 X 3, 12. वो अपने आप match होगा ही होगा. अदरवाइस question ही wrong रहेगा. तो इसको क्या लिख सकते हैं? A square minus 2 AB plus B square. तो यह होगा 4 M minus 5 N whole square. फिर उसी को दो बार लिख देंगे. अगर यहाँ पर plus 40 M रहता. तो यह plus होता. तो यह हो जाता. A square plus 2 AB plus B square. तो A square plus B square plus 2 AB. वो पहला identity हो रहा था. तो हम लोग whole square में plus 2 रहते हैं. ऐसे plus हो जाता. फिर यह एक pattern था. जिसमें directly identity लग जाता था. अब फिफ्थ question है. 9 X square Y. 9 X square Y minus 24 X Y square plus 16 Y cube. इसमें क्या है? कि कोई सिर्फ square है ही नहीं. साथ में और भी एक्स्ट्रा आ जा रहा है. तो हम लोग common ले लेंगे. इसके पास X है Y है, X है Y है. लेकिन इसके पास सिर्फ Y है. Y तो तीनों के पास है. तो हम लोग Y का सबसे कम power के है 1. तो हम लोग उसको common ले लेंगे. और क्या common आ रहा है? इसमें से 3 आएगा, इसमें से 3 आएगा. लेकिन इसमें से नहीं आएगा. तो कुछ common नहीं आ रहा है. common लेने के बाद हम लोग bracket देते हैं. तो यह होगा 9X square minus 24X, 2Y से 1 ले लिए. और यहाँ पर plus 16, 3Y था, 1 ले लिए तो Y square बच गया. तो इसके बाद क्या करेंगे? अब observe करो, यह अपना identity बन गया. इसको लिख सकते हैं 3X का square, इसको लिख सकते हैं plus 4Y का square, तो जरूर इसको लिखेंगे 2, 3X, dot 4Y. देखो 2 into 3, 6, 6 into 4, 24, XY. हर बार अपने आप होगा. तो यह लिखेंगे 3X minus 4Y का whole square. अब इसको तुमको दो बार लिखना होगा. 3X minus 4Y, 3X minus 4Y. Y को दो बार मत लिखना. तो ऐसे होता है, यह होता है second pattern, जहाँ पर factorize करने के पहले, हम लोगों को कोई भी चीज को common लेना पड़ता है. इस तरह से बहुत सारा questions है, कुछ-कुछ steps हम करके दिखा देते हैं. जिससे 6th question है, 2A cube plus 4A square B plus 2AB square. तो इसमें भी क्या, जब cube रहेगा, मतलब समझ जाना तुम लोग कि कुछ common लेंगे. सबके पास A है, तो 1A common लेंगे. यहाँ सबके पास 2 भी common आ रहा है, तो 2 भी ले लेंगे. common देने की बाद square bracket, 2 तो हड गया, यहाँ पर A square बचा. 4 से 2 डिवाइड होगा, 2 बचा, एक A लिए, तो 1A बचा और B बचा. यहाँ से 2 और A दोनों हड़िया, तो B square बचा. देखो कितना simple है, इसको तो लिखने का भी ज़रत नहीं, अल्रेड ही पता है, A plus B whole square है. तो 2A, फिर bracket में A plus B, A plus B. इस तरह से question number 7, इसका हम सिर्फ first step दिखाएंगे. देखो, यहाँ पर कोई भी variable common नहीं आ रहा है. A square ठीक है, B square ठीक है, A b ठीक है. तो तुमको यह common sense के थूरू समझना होगा, कि ज़रूर यहाँ से कोई number common लेंगे. क्योंकि 50 किसी का square नहीं होता, 98 भी नहीं होता है. तो common लेकर देखना, 2 आ रहा है common. कभी 2 भी आ सकता है, 4 भी आ सकता है, 6 भी आ सकता है, खुद देखना. 2 common ले रहे हैं, तो यहाँ पर बचला है 25 A square, फिर 98 by 2 होता है, 49 B square, और 140 by 2, 70 A b. इसको भी square में लिख सकते हैं, इसको भी लिख सकता है, इसको 2 A b करके लिखना. फिर factorize करना. तो यह सम खुद से complete करना. तो हम लोग second pattern अच्छे से समझ गए, जिसमें था कि कुछ part common लेना. और first portion में क्या था? डायरेक्टली formula में बस set करके दिखाना है. अब है third identity का use करते हैं. Question is 64 X square minus 81 Y square. यह common sense के थूँ पहचानना, कि जब दो ही term रहेगा, तो इसका मतलब third identity है. A square minus B square, A minus B, A plus B. तो इसको क्या लिख सकते हैं? 8X का whole square, और इसको लिख सकते हैं 9Y का whole square. तो यह हो गया, A square minus B square. तो क्या लिखते हैं? A plus B, फिर bracket, A minus B. तुम लोग maximum जन इसको करता है, 8X minus 9Y का whole square. यह whole square नहीं होगा. यह individual square है, जिसका plus और minus लगता है. Whole square होना होता, तो minus 2A भी लगता है, और यहाँ पर plus होता. तो प्लीज यहाँ पर focus करके करना. इस तरह से 11th question है, 25X cube Y cube minus 49XY. तो यहाँ पर दो टर्म है, इसका मतलब 110% third identity ही लगेगा, लेकिन common भी लेना पड़ेगा. दोनों के पास XY है, तो XY common ले लेंगे. तो यहाँ बचेगा 25X square Y square minus 49. क्योंकि उससे हैं, तो XY हट ही गया. फिर इसको क्या लिख सकते हैं? 5XY का whole square, और इसको लिख सकते हैं 7 का square. तो यह क्या होगा? 5XY, यहाँ गया A square minus B square, तो A plus B, फिर A minus B. तो यह रहाँ इसका factorize. तो इस तरह से जिसे 10th question है, उसको भी rough में ही दिखाएंगे. 16A square B minus 64B cube, तो B cube है और B है, तो B तो common हाई रहें, 16 भी common ले सकते हैं. तो यह बचेगा A square, यहाँ बचेगा 4. फिर उसको लाना कि A square को A का square लिख सकते हैं, 4 को 2 का square लिख सकते हैं. फिर उस तरह से करना. Next question है, question 12. Okay, I will start with question 12 in the next video.